आप सभी को मैं यहाँ पर एक जॉब अपडेट देने जा रहा हूँ। उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग में एक बहुत बड़े नंबर पर रिक्रूटमेंट आई है। इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जारी कर दिए गए। इस ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, वहाँ पर भी जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो उप निरीक्षक यानी गोपनीय विभाग में टोटल दो सौ पंचानवे पदों पर रिक्रूटमेंट जारी की गए। सहायक उप निरीक्षक जो लिपिक पद के लिए 624 पदों के लिए विज्ञापन जारी किए गए। इसके रजिस्ट्रेशन के ऊपर भी बात करेंगे, इंपॉर्टेंट डेट्स यानी कब से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा ये भी हम लोग जानेंगे। सहायक उप निरीक्षक के लिए लेखा के लिए तीन सौ अंठावन पद के ऊपर विज्ञापन जारी किए गए। इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के ऊपर हम लोग आ जाते हैं, जहां पर देखते हैं विज्ञापन के ऊपर। अभी हम लोग उत्तर प्रदेश के पुलिस के विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर है, जहां पर इसके रिक्रूटमेंट के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। जो टॉप पर आपको लिंक दिए गए, इस लिंक के ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। और इस नोटिफिकेशन की सारी जानकारी आप ले सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रहा हूँ, वहाँ पर भी जाकर देख सकते हैं। अब आते हैं इस पीडीएफ के ऊपर, पीडीएफ में क्या दिया गया है। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को इनेबल कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। तो चलिए इस नोटिफिकेशन के ऊपर हम लोग आते हैं। यदि अभी बात करें, अभी फुल डिटेल नोटिफिकेशन नहीं आया, जो भी जारी की एक शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी की गई जिसमें कुछ डिटेल्स दिए गए। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाकर इस नोटिफिकेशन को आप पढ़ सकते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय पद के लिए जो दो सौ पंचानवे पदों के लिए, सहायक उप निरीक्षक लिपिक पद के लिए छः सौ चौबीस और लेखा पद के लिए तीन सौ अंठावन पदों के लिए सीधी भर्ती 2020 के अंतर्गत चयन प्रक्रिया संपादित करने हेतु अधियाचना बोर्ड में प्राप्त हुए हैं। यानी जो बोर्ड भर्ती प्रक्रिया शुरू करती है, बोर्ड के पास ये अधियाचना प्राप्त हुई है, अधियाचना चली गई है। उक्त पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया पूर्ण कराने हेतु बोर्ड स्तर पर कार्रवाई स्टार्ट कर दी गई, प्रारंभ कर दिए गए। उक्त भर्ती प्रक्रिया को पूर्ण करने हेतु शीघ्र अतिशीघ्र विज्ञापन जारी कर आवेदन पत्र ऑनलाइन प्राप्त किए जाएंगे। तो इसके विज्ञापन के लिए एक सेपरेट टाइम नहीं दिया गया ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, पर शीघ्र अतिशीघ्र यानी बहुत जल्द ही, मुश्किल से आपको एक सप्ताह आपको देखने को मिलेगा। एक सप्ताह के अंदर ही आपके इसके विज्ञापन जारी कर दिए जाएंगे। उप निरीक्षक गोपनीय पद के लिए, सहायक उप निरीक्षक लिपिक पद के लिए, सहायक उप निरीक्षक लेखा पद के लिए, यानी बहुत अच्छे नंबर पर रिक्रूटमेंट के लिए ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर यहाँ पर जारी कर दिए जाएंगे। जैसे कुछ पदों के लिए आपको नॉर्मल ग्रेजुएशन चाहिए, पर कुछ पदों के लिए आपको कंप्यूटर में नॉलेज होना ज़रूरी है। पर ऑफिशियल जब विज्ञापन जारी कर दिए जाएंगे वहाँ पर क्लियर मेंशन होगा किस पद के लिए कितना एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए। तो इसके लिए हमें कुछ दिन वेट करना होगा। सभी पद जो पोस्ट हैं इनके लिए क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखे गए। वैसे यहाँ पर आगे देखें तो उत्तर प्रदेश पुलिस लिपिक लेखा गोपनीय संवर्ग तृतीय संशोधन नियमावली 2020 में कर दी गई व्यवस्था DOEACC यानी कि बैठक कमेटी बुलाई गई थी तीन दो हज़ार चौदह को, जिसके अकॉर्डिंग रखे गए थे भर्ती प्रक्रिया में शैक्षिक अर्हता तकनीक शिक्षा के समकक्षता होना चाहिए। यानी यहाँ पर पूरी तरह से क्लियर नहीं मेंशन किया गया कि आपको ग्रेजुएशन के साथ कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए और ये नॉलेज DOEACC या NIELIT के कंप्यूटर ओ लेवल स्तर के प्रमाण पत्र समकक्षता निर्धारण के संबंध में शासन द्वारा अनुमोदित समकक्ष प्रमाण पत्रों को कोष का विवरण निम्नवत है, जो यहाँ पर दिया हुआ। ये चीज़ आकर आप इसका नोटिफिकेशन के ऊपर जाकर पढ़ सकते हैं। जैसी ऑफिशियल विज्ञापन जारी किए जाते हैं वैसे ही हम लोग इसके फुल डिटेल नोटिफिकेशन के ऊपर बात करेंगे और कंप्लीट एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर भी बात करेंगे, इसके एज लिमिट के ऊपर भी बात करेंगे, फीस के ऊपर भी बात करेंगे और इंपॉर्टेंट डेट्स के ऊपर भी बात करेंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स अभी तक नहीं आए, अब इसके लिए कम से कम आपको एक वीक या दो चार दिन के अंदर ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ही जारी कर दिया जाएगा, रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी कुछ दिन आपको इंतज़ार करना है। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।